मूवी शुरू होती है एक आइलंड पर बने होई खर को दिखाने से जहां टेड नाम के एक बहुत अच्छे ओथर और उसके फामली रहते हैं। टेड यहां अपनी पत्नी मेरियन और अपनी बीटी रोट के साथ रहते हैं। और हम देखते हैं कि उनके घर की दीवार पर उनके बेटो टॉम और टिमी की तस्वीरों से भरी होई है। अब हमें पता चलता है कि कुछ साल पहले उनके दोनों बेटों ने एक कार आक्सिडन में मर चुके हैं। और मेरियन ने इस शौक से अभी तक बाहर नहीं आई है। और तब से लेकर अब तक डिप्रेशन में रह रही है। दूसरी ओर टेड अपने काम में रहता है। और टेड की बेटी रूट की देखभाल उसकी बेबीसिटर आलिस करती है। और रूट को अपने भाइयों की मौत के बारे में पता चलती है। इसलिए वो हमेशा अपने मरे हुए भाइयों की तस्वीरों को देखती रहती है। बात में हम देखते हैं, एक तिन टेड ने अपने लिए एक assistant को काम लेते हैं, जिसका नाम एद्डे है, था कि assistant उसके लिए छोटे-छोटे काम कर सके और साथ ही उसके लिए driver का काम भी कर सकी, क्योंकि टेड का driving license तीन महीने पहले रत हो गया था, बात में टेड में Marian को अपने असिस्टेंट एते के बारे में पताता है और ये दोनों कुछ तेर तक बात करते हैं अब हमें पता चलता है कि उनके बीच बहुत ज्यादा रिलेशन्शिप डिस्टन्स है जब से उनके बेटों की मौत हो गया तब से उनके बीच रिष्टों में काफी डिस्टन्स बढ़ हैं और मेरियन शौक में होने के कारण ज्यादा बाते नहीं करती अब अपने रिष्टे को इसी हालत में देखकर टेड ने मेरियन से कहता है कि कुछ समय के लिए हमें एक दूसरे से दूर रहना चाहिए और मेरियन भी इससे सहमत हैं बात वो शहर के एक होटल में रहने चली जाती है और उसी रात रोत एक सपना देखकर डर जाती है और रोत टेड के पास जाती है और उसे अपने सपने के बारे में बताती है फिर टेड ने उसे एक कहानी सुनाता है और उसे सुला देता है और टेड ने रोत के सपने के बारे में एक किताब लिखना शुरू करता है अगली सुभह मेरियन ने एदे को pick up करने जाती है क्योंकि आज एदे अपनी असिस्टेंट की नौपरी शुरू करने वाले है फिर एदे आता है और देखता है खी टेट की जगह है उसकी पत्नी उसे pick up करने आ गई है फिर जब एदे मेरियन को देखता है तो वहे उसे बहुत सुन्दर लगती है और वो उसकी तरफ काफी अट्राक्ट भी हो जाती है और मेरियन ने एदे को टेट के घर पर छोड़ने के बाद अपने होटल चली जाती है और Tate ने एदे से मिलता है और उसको काम के बारे में बताता है और उसे ये भी बताता है कि अबसे तुझे इसी घर में रहना पड़ेगा दरसल एदे में Tate बहुत प्रशंसा करता है और Tate की तरहे वो भी एक सफल लेखक बनना चाहता है इसलिए एद्दे यहां आने के लिए बहुत खुश है और टेट उसे पूरा घर दिखाता है और ऐसा करते हुए वो उसे अपनी बिगड़ती मेरिज लाइफ के बारे में भी बताता है इस तरहे मेरियन और वो एक दूसरे से अलग रह रहे है और हमें ये भी पता चलता है कि मेरियन ने एक होटल और एक दिन धर रहती है थाकि रूत को माता पिता दोनों का प्यार मिल सकी इसके बाद एद्दे ने रूत की बेबीसिटर एलिस से भी मिलता है वह बहुत अच्छी लड़की है और टेड बुक्स लिखने के अलावा पेंटिंग्स भी करते है और वो हमेशा न्योड पेंटिंग ही बनाता है और उसके लिए टेड ने एवलिन नाम की एक मॉडल को रखा है फिर अगले दिन मेरियन यहां आती है और एदे भी उन्हें थेटर तक फॉलो करता है यह एदे मेरियन से मिलता है और उसे बताता है कि वह यहां खाना खाने आया था क्योंकि वह घर पर टेड से खाना नहीं मिलते है यह सुनने के बाद मेरियन उसे बताती है एक दिन मैं तुम्हें डिनर पर ले जाना चाहता हूँ उसी रात जब एते घर वापस आता है तो वो मैरियन की फोटो देखकर खुद को खुश करने लगता है लेकिन तभी टेट और रूत भी वहाँ आ जाते और एते बाल-बाल बच जाते अगले दिन जब मैरियन यहां आती है तभ एते एक समुद्र कट पर उसका पीछा करता है और फिर एते चुप हो जाता है और एक पिकीनी में मैरियन को देखता है इसके बाद बहे घर आकर मैरियन के अंडगामेंस देखता है और फिर वे खुद को खुश करने लगता है लेकिन तब मेरियन घर आती है और मेरियन एते को ऐसा करते देखती है और मेरियन एते को सौरी कहती है कि उसे डोर नौक करके आना चाहिए था अब एते को इस तरह पकड़े जाने पर बहुत शर्म आ रही होती है लेकिन मेरियन उसे बताती है कि वह उससे नाराज नहीं है और उनकी उम्र में हर कोई ऐसा करता है फिर एदे मेरियन को बताता है उस दिन से उसने मेरियन को देखा थबसे वह उसके बारे में सोचता है ये सुनकर मेरियन कुछ नहीं कहती और चुप रहती है अगले दिन एद्दे ने टेवलो एवलिन के घर पर ड्रॉप करके आता है बात में वो देखता है कि मेरियन ने एद्दे के लिए उसके रूम में अपनी बिकीनी रखके गई है फिर उस शाम मेरियन एद्दे के साथ डिनर पर जाती है और मेरियन एदे बहुत बात करते है मेरियन एदे से पूछती है कि क्या तुम आलिस को डेट पर नहीं ले जाते जिसे एदे कहते हैं कि आलिस को उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है अब काफी देर तक इसी तरह बात करने के बाद दोनों घर आ जाते है अगले दिन मेरियन एद्दे के कमरे में आती है और फिर वे एद्दे को दीवारों में सभी तस्वीरों के पीछे की कहानी बताती है अब ये बताकर मेरियन ने एद्दे को सेड्यूस करती है और वो दोनों इंटिमेट हो जाती है अगले दिन टेड ने एद्दे के साथ एक जगह जाता है जहां टेड अपनी किताब की कहानी को कुछ लोगों को सुनाता है खब एद्दे को पता चलता है कि टेड की सारे कहानी उनकी ही जीवन पर आदरित है उसके बाद वो दोनों घर आ रहा होता है प्रोटेड ने एद्दे को थांक्स बोलता क्योंकि उनके हिसाब से एद्दे आने के बाद मेरियन लंबे समय के बाद खुश रहने लगी है अब कुछ दिनों बाद एक रात रूत मेरियन के कमरे में आती है अब तेड को भी इस अफेर के बारे में पता चल गया है और फिर टेड अगले दिम्कार ने इसके बारे में एद्दे से बात करता है तेड उसे बताता है मैं यही चाहता हूँ जब मारियन और मेरा डिवोस हो कि आप मेरियन के खिलाफ मेरी और से गवाही दे और अपने प्रस्ताफ के पारे में बताएं था कि मुझे रूट की हिरासत मिल सकती है अब ये सब सुनने के बाद एद्दे मेरियन से पूछता है क्योंकि वो अब भी टेट के साथ है जिसे मेरियन बताती है वो टेट एक बहुत अच्छा पिता है और वो रूट की अच्छी देखपाल भी करते हैं और मेरियन ये भी पताती है कि वो टेट की पेंटिंग की आदत से बहुत ज़्यादा नफरत करती है और शुरुआत में ये मेरियन की न्यूट तस्वीरे भी बनाता था अब कुछ दिन ऐसे ही कुजरती है और एक दिन एदे ने मेरियन से पूछा की कैसे उनके बच्चों का अक्सिडन्ट हुआ ये सुनने के बाद मेरियन को फिर से अपने मरे होई बेटों की याद आ गई और फिर वह कुछ नहीं कहती जिस रात एदे रूत को सारी तस्वीरे दिखा रहा था रूत फिर अपने कमरे में एक तस्वीर लेने के लिए कहती है और मेरियन इससे सहमत है लेकिन रूत उस तस्वीर को गिरा देती है और तूटे शीशे से उनकी उंगली कट गई है एदे और मेरियन उसे डॉक्टर के पास ले गए और फिर जब टेड को इसके बारे में पता चलता है फिर टेड ने एदे को बहुत डाटा इसलिए उसने वह चित्र रूट को दिया था जबकि यह काम मेरियन का था रात में रूट फिर से एक तरावना सपना देख रोने लगती है उसका टेड उसे काफी शान्त करने की कोशिश करता है लेकिन वह शान्त नहीं होती इसके बाद मेरियन वहां आती है और फिर वह रूट को शान्त करती है यह देख र टेड को आभास हो जाता है खीतला के बाद रूट को मेरियन के साथ रहना चाहिए क्योंकि रूट वहां खुश रहेगी अगले दिन जबकि मेरियन एद्दे के साथ अंतरंग हो रही है मेरियन अचानक रोने लगती है और फिर मेरियन एद्दे बताती है कि वो जल्द ही ये सब छोड़कर तहीं जाने वाली है उसी दिन टेड ने एद्दे को एवलिन के खर जाने और उसकी सारी पेंटिंग वापस करने के लिए हायर किया क्योंकि अब टेड का दिमाग एवलिन से भर गया था जब एद्दे एवलिन के खर जाता है तो ये जानकर एवलिन को बहुत खुसा आता है और एद्दे को बताता है उस टेड को शुकरवार को उससे मिलने आना होगा लेकिन इसी बीच एवलिन गलती से अपने घर का दरवाजा बंद कर लेती है और तभी एद्दे अपने घर की खिर की तोड़ कर अंदर चली जाती है दे एवलिनिंग में मैरियन एद्दे को बताता है कि शुकरवार को आप एवलिन के घर टेट छोड़ने जाएंगे लेकिन उसे वापस नहीं लाएंगे ऐसा करने से टेट के लिए खुद ही घर आने की शाम हो जाएगी ऐसे समय में अपने बेटों की सारी तस्वीरे लेकर मैं यहां से हमेशा के लिए चली जाऊंगी और फिर अगले दिन जब एद्दे टेट को एवलिन के खर ले जाता है एवलिन बहुत कुस्से में थी उसने टेट ट्वारा भेजी गई सभी पेंटिंग्स को फार डाला और फिर एद्दे एवलिन के घर पर टेट छोड़कर घर वापस आ जाता है मैरियन तब रुद को एद्दे के साथ टॉक्टर को देखने के लिए भेजता है क्योंकि अगर रूथ यहां है तो वह यहां से नहीं जा पाएगी दूसरी ओर एवलिन टेट के जीवन का अनुसरन करती है और एवलिन अपनी कार से टेट को कुछलने की भी कोशिश करती है लेकिन टेट पीच के पास दोड़ता है यहां रूथ का टांका हटवाने के बाद एदे पिक्चर शॉप जाता है या उसे उस टूटी हुई तस्वीर को ठीक करने के लिए दिया गया था वहां जाकर एदे ने आज उनसे वह तस्वीर मांगी क्योंकि वह जानती थी कि रूथ जब घर पहुचेगी तो अपने मां और तस्वीर को ना देखकर पागर हो जाएगी लेकिन जब एदे ने उस तस्वीर के लिए कहा इसलिए यहां के प्रबंधत ने एदे को चित्र देने से मना कर दिया जिस पर एदे उन्हें खत लिखकर पूरी बात समझाते हैं वह उन्हें अपने और मेरियन के अफेर के बारे में भी बताता है और यह सब सुनकर मैनेजर अंदर है वह चित्र भी देती है दूसरी और टेडे किताब की दुकान पर भागता है या उसके कई दोस्त थे और उन्हें अपना ओटोग्राफ देना शुरू कर देती है यहाँ टेड की निगाहे दो युव्दियों पर टिकी है जो उनका बहुत बड़ा फैन था उनसे पूछता है क्या वह उसे उसके ख़ड छोड़ सकती है दोनों लड़कियां उसे पहले अपने घर ले जाती है जहाँ टेड ने अपने कपड़े बदले इसके बाद टेड लड़कियों और उनकी मा को बताता है कि वह उसे रंगना चाता है और इसके लिए वे सभी खुशी-खुशी राजी हो जाती है इसके बाद टेड गल्स की मदद से जल्दी घर आ जाते है और जल्दी घर आकर वह मेरियन को जाते हुए देखता है फिर टेड उसकी ओर मुरता है लेकिन उससे कोई बात नहीं होती और मेरियन हमेशा के लिए यहां से न्यूयॉक चली जाती है खुछ देड बाद एदे रूद के साथ यहां आती है टेड को एदे पर बहुत गुस्सा आया और फिर उसे थपण मारता है लेकिन इसके बजाए एदे को नात में एक मुका मारता है क्योंकि मेरियन ने उसे ऐसा करने के लिए कहा था एदे टेड को बताता है वह मेरियन अब हमेशा के लिए कहीं चला गया है इसके साथ ही मेरियन के बेटों की तमाम तस्वीरे भी ली गई है और अब टेड के पास अपने बेटों की कोई तस्वीर नहीं बची है अब उस टेड को इस सब के बारे में पता चल गया है फिर फे एद्दे को नौकरी से निकाल देता है और कल ही उसे यहां से जानी के लिए कहता है मेरियन के जानी के बाद रोत को संभालना बहुत मुश्किल हो गया और इसलिए उनकी बेबीसिटर एलिस भी नौकरी छोड़ देती है अब टेड इस सबसे बहुत दुखी था और एदे को शाम को बताता है ऐसे हुआ उनके बच्चों का अक्सिडन्ट दरसल उस रात ये लोग स्किन पर गए थे और मेरियन टेड और उनके दो बेटे शराब के कारण नशे में थे दूसरा बेटा उस समय गाड़ी चला रहा था जिन्हें ड्राइविंग का ज्यादा अनुभव भी नहीं था कार की हेडलाइट और बाकलाइट पर बर्ग थी ठेड की तरह सफाई करना भूल गए और कार नहीं देख पाने के कारण हाईवि पर एक ट्रेक उनकी कार से टक्रा गया जिसने उनकी दोनों बेटों की मौथ हो गई इस पीडा को कम करने के लिए उसने रोट को जन्म दिया लेकिन इससे कुछ भी नहीं बदला अब इस कहानी को सुनकर एदे को बहुत पुरा लगता है लेकिन यह बात उनकी समझ में नहीं आई एक मा अपनी बेटी को कैसे छोड़ सकती है अब अगले दिन एवलिन का नौकर टेट से मिलने आता है और उसे पताता है अब इवलिन ने उसे नौकली से निकाल दिया है यह सुनकर टेट उसे एक ट्राइवर के रोपने काम पर रखता है और यहां अपनी पत्नी को कुप और रोथ की बेबीसिटर के काम पर लगा देता है इसके बाद टेट को अलविदा कहने के बाद एदे अपने घर वापस चला जाता है एवलिन के नौकर और उसकी पत्नी में रोथ की अच्छे से देख भाल शुरू कर दी है और यह फिल्म यही समाप्थ होती है